तो देखिए ये हमारा था टोनर कार्ट्रिज से रिलेटेड फॉल्ट्स, वर्किंग और इसे रिफिलिंग का प्रोसेस मैंने बताया आपको कि कैसे इसे रिफिल करते हैं। कौन सा मॉडल नंबर है, Canon M F four seven five zero. Cartridge का नंबर हमारा है थ्री टू एट। हेलो फ्रेंड्स, तो फिर मैं अपने नए टॉपिक के साथ मैं अपने लैब में आ चुका हूं इस समय। तो इस, इस बार मैं जो मैं बताने जा रहा हूं कैनन प्रिंटर्स के बारे में मैं बताने जा रहा हूं। कैनन्स का लेजर प्रिंटर्स हमारे पास आया हुआ है एम एफ सैंतालीस पचास, जि, जिसमें हमारे जो कार्टेज नंबर लगा हुआ है वो भी मैंने आपको यहाँ पर जिक्र भी किया है कि कार्टेज नंबर क्या है, थ्री टू एट। कार्टेज का नंबर आपको यहाँ पर थ्री टू एट है और प्रिंटर्स का मॉडल नंबर जो है कैनन एम एफ सैंतालीस पचास है। तो इसमें प्रिंटर्स में जो कार्टेज लगे होते हैं सेम एज it is आपके अपने लेजर प्रिंटर्स जो एचपी का होता है, तो एचपी के लेजर प्रिंटर्स में जो अट्ठासी नंबर कार्टेज होता है या छत्तीस नंबर या अठहत्तर नंबर या पचासी नंबर कार्टेज, जिस प्रोसेस से हम इस कार्टेज को रिफिल करते हैं उसी प्रोसेस से उसे भी रिफिल किया जाता है और सेम ही इंक उसमें रिफिल होता है। ऐसा नहीं कि इंक उसका दूसरा आता है और इसका दूसरा इंक आता है, केवल कार्टेज और कंपनी का नाम दूसरा रख दिया गया है, केवल बॉडी का थोड़ा सा स्ट्रक्चर जो बनाया गया है उसमें थोड़ा सी चेंजिंग कर दिया गया है जिससे कि उसके बॉडी के जो कार्टेज है उसमें नहीं लग सकते हैं। लेकिन जो इसके अंदर के जो पार्ट्स लगे हुए हैं, जो भी मैंने अभी पार्ट, पार्ट्स के बारे में जिक्र करूंगा, जैसे हमारा ड्रम हुआ, PCR, cleaning blade, magnetic rod, doctor blade, toner ink box और या टोनर इंक वेस्टेज बॉक्स। <clears throat> केवल बॉक्स के छोड़ के जितने भी ये पार्ट्स हैं, drum, PCR, cleaning blade, magnetic rod और doctor blade, as it is सब सारे सेम लगते हैं, इसमें कोई चेंजिंग नहीं करना होता है। अगर आपके पास अट्ठासी का भी ड्रम है तो उस ड्रम को भी आप यहाँ पर लगा सकते हैं, दोनों आपको सेम एज it is रहेगा। मैं आपको करके भी दिखाऊंगा, अभी लगा के भी दिखाऊंगा कि देखिए दोनों कार्टेज का ड्रम कैसा है, सेम होते हैं या नहीं। तो देखिए आपको हमने यहाँ पर लिखा है कि सेम प्रोसेस होता है अट्ठासी नंबर का, छत्तीस नंबर, अठहत्तर नंबर, पचासी नंबर। जो हमारा एचपी का लेजर प्रिंटर्स पी एक हज़ार सात, पी एक हज़ार, एक, पंद्रह सौ फाइव होता है, जिसमें एन भी लगा दिया जाता है, इसमें नेटवर्क प्रिंटर भी आते हैं। एम एफ पी ग्यारह छत्तीस या एम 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 एफ आपको one two six E T C मैंने कह दिया एलेक्सेट्रा। इन सभी मॉडल्स में आपको 88 नंबर कार्टेज जो यूज होते हैं या 36 नंबर, तो प्रोसेस सेम ही होते हैं, केवल बॉडी का ऊपर का जो कवर जो होता है उसमें चेंजिंग किया गया है लॉक में, ताकि अंदर के पार्ट्स आपको सब सेम ही मिलते हैं। तो देखिए, हमें अब पार्ट्स का मैंने नाम जिक्र कर दिया कि कौन कौन से पार्ट्स लगे होते हैं। मैं उस कार्टेज को भी एक बार खोल के भी मैं दिखाने जा रहा हूं आपको कि उसके पार्ट्स में उसमें कौन कौन से लगे होते हैं और उसके खोलने का प्रोसेस क्या है कार्टेज को, जो आप इजी वे में खोल के आप रिफिल कर सकते हैं, माने ओपन कर सकते हैं। तो देखिए, मैं आपको जो बताने के लिए इजी स्टेप में बताने जा रहा हूँ कि आप घर बैठे आप इजी स्टेप में आप रिफिलिंग सीख सकते हैं और इससे रिलेटेड क्या क्या फॉल्ट्स आ, आ सकता है वो भी मैं आपको जिक्र करूंगा इसमें फॉल्ट्स में कि क्या क्या फॉल्ट्स आते हैं। लेकिन अगर इससे भी ज़्यादा आपके नॉलेज लेने की इच्छा है कभी भी, तो आप हमारे इंस्टीट्यूट मल्टीटेक जो तिलक नगर में है, मेट्रो गेट नंबर तीन, जिस आ सकते हैं। आप हमारे इंस्टीट्यूट में आइए और विजिट कीजिए और विजिट करने के बाद आप देखिए कि हमारे पास देखिए एक ही कोई प्रिंटर का ही कोर्स नहीं है, हमारे पास बहुत सारे टेक्नोलॉजी और टेक्निकल कोर्स है, जिसमें नंबर वन मैं बताना चाहता हूँ कि laptop repairings, AC repairing, AC PCB, AC mechanicals, e vehicles, laptops, mobiles, desktop mobile, desktops, सारे ए टू जेड जितने अभी जो हमारे पास जो ज़रूरतमंद चीज़ें हैं, जैसे कि अभी के टाइम में जो ऑनलाइन क्लासेज हो जाने के कारण हर किसी के पास देखते हैं कि लैपटॉप है, मोबाइल्स है, क्योंकि उसकी जो ज़रूरत है, माने एक एक घर में आप देखिए कि एक फैमिली के पास दो दो मोबाइल्स हैं, तीन तीन मोबाइल्स हैं, तो मोबाइल्स का रिपेयरिंग भी होगा, यूजर्स भी उसके बहुत ज़्यादा हैं, तो इसके इंजीनियर्स का बहुत ज़्यादा डिमांड भी है। तो जिसके कारण हमारे इंस्टीट्यूट ने बहुत छोटे छोटे कोर्सेज जो स्मार्ट कोर्सेज लाए हैं, स्मार्ट कोर्सेज जिससे आपका लाइफ चेंज हो सकता है, बदल जाता है। जो आप कल तक बेरोजगार हैं, आज आपका बेरोजगारी दूर हो सकती है यदि आप एक बार हमारे इंस्टीट्यूट में आप विजिट करते हैं तो टेक्निकल कोर्स कीजिए और आप अपने किस्मत को बदलिए। तो देखिए, मैं आप उसको प्रैक्टिकली करके दिखाने जा रहा हूं कि उस कार्टेज को कैसे रिफिल करना है, तो उस प्रोसेस को भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो देखिए, आपको कार्टेज रिफिलिंग करने के लिए सबसे पहले हमें यह भी जानना जरूरी है कि हमारे पास कौन-कौन से टूल्स अवेलेबल होनी चाहिए। तो देखिए, आपके पास सबसे पहले एक मैग्नेटिक स्क्रू ड्राइवर आपके पास होनी चाहिए, जो है आपको प्लस बीट में होनी चाहिए, जो बहुत ही ज़रूरी है। मैग्नेटिक स्क्रू ड्राइवर ये होनी ही चाहिए जी। नंबर टू, नोज प्लायर, क्योंकि कभी-कभी किसी किसी कार्टेज में लॉक होते हैं, इस लॉक को बाहर खींचने के लिए इस नोज प्लायर की ज़रूरत होती है, तो इसे ये आपके पास एक नोज प्लायर भी होनी चाहिए, छोटा या बड़ा कोई भी ले सकते हैं। और तीसरे नंबर आपके पास एक एलाइनर होनी चाहिए, जो पतली सी आप एलाइनर देख रहे हैं यहाँ पर, या टपारिया या पाई किसी भी कंपनी का आप ले सकते हैं, जिसमें टू इन वन भी होता है। जैसे इसमें देख रहे हैं टू इन वन है, उससे भी काम चल जाएगा। अगर टू इन वन नहीं भी है तो सिंगल वाले भी आप ले सकते हैं, जैसे सिंगल वाला देखिए मेरे पास अवेलेबल है। ठीक है, अब इसे हमें रिफिल करना है तो सबसे पहले इस कार्टेज को नंबर मैं दिखाना चाहता हूँ कि कार्टेज का नंबर क्या है। तो देखिए ये लिखा हुआ है कैनन कार्टेज थ्री टू एट, तो जब भी हम कोई पार्ट्स लेने जाते हैं तो हमें कार्ट्रिज का नंबर जरूर याद होना चाहिए कि किस कार्ट्रिज का हमें पार्ट्स लेना है। अगर पार्ट्स कार्ट्रिज का नंबर याद होगा तो ईजी वे में आप उसके पार्ट्स को ईजी वे में ले सकते हैं। अब देखिए सबसे पहले यहाँ पर जब भी इसे हमें ओपन करना है तो ड्रम साइड, जो ये ड्रम होता है तो ड्रम साइड से, तो ड्रम साइड में देखिए एक छोटी सी ये स्प्रिंग यहाँ पर लगी होती है। ये जो देख रहे हैं स्प्रिंग, देखिए मैं इसे लाइनर से मैंने उठा लिया और उठाने के बाद इसे लॉक में ऐसे फंसा लेते हैं। देखिए ये फंसा हुआ है लॉक में और यहाँ पर एक स्क्रू लगा हुआ है, जबकि ये स्क्रू इसका नहीं है, किसी ने इसे लगाया है यहाँ पर मोटे वाला स्क्रू, लेकिन इसे बारीक स्क्रू लगते हैं। और इसके बाद में इस कवर को हम बाहर खींच लेते हैं। देखिए ये हमारा कवर ओपन हो गया। देखिए ये लॉक यहाँ पर लगा हुआ है स्प्रिंग। अब इसके बाद में ये जो देख रहे हैं ड्रम, ड्रम यूनिट को इसे दो भागों में डिवाइड कर दिया जाएगा। इसे लॉक को ऐसे प्रेस कर देंगे, ठीक है, ऐसे प्रेस कर दिए। और ये हमारा सबसे पहले जो यूनिट देख रहे हैं इसे बोलते हैं ड्रम यूनिट। ड्रम, जो ये ड्रम देख रहे हैं आप, और इस ड्रम को इसे हम बाहर कर लेंगे। और ये सबसे पहले हमने ड्रम को ओपन किया। ड्रम को ओपन करने के बाद इस पीसीआर रॉड को ओपन करना होता है। रॉड ओपन करने के बाद ये जो दोनों साइड में आप देख रहे हैं स्क्रू लगे हुए हैं, इस स्क्रू को हम ओपन कर लेंगे। अब देखिए ये मैग्नेटिक स्क्रू ड्राइवर रहेगा तो ये आपको ऑटोमेटिक स्क्रू ऊपर उठ जाएगा। और इसके बाद में इस लॉक को ऊपर उठा लेंगे जी। और इस असेंबली से जो भी वेस्टेज इंक है हम इस वेस्टेज इंक को बाहर निकाल लेंगे। देखिए ये वेस्टेज बॉक्स होता है जो आप देख रहे हैं यहाँ पर।
ये वेस्टेज बॉक्स है और ये हमारा क्लीनिंग ब्लेड होता है जिसे हम वाइपर ब्लेड भी बोलते हैं। इस वाइपर ब्लेड का मेनली वर्क जो होता है ईपी ड्रम के ऊपर अपर सरफेस को क्लीन करते रहना। इसके ऊपर जो भी डस्ट लग रहे हैं डस्ट को क्या करेगा, ये क्लीन करते रहता है जी। तो हम इस तीनों बॉक्स को अभी अभी यहाँ पर फिट कर देते हैं। और इसके बाद में ये जो हमारा पीसीआर है, इस पीसीआर को यहाँ पर लगा देते हैं और इसे ड्रम को और इस यूनिट को हम अलग रख लेंगे। अब जब भी इसे हमें ओपन करना है कभी भी भविष्य में, तो इसे गियर साइड से हम ओपन नहीं करेंगे। गियर साइड में भी आपको यहाँ पर स्क्रू लगे हुए मिलेंगे, लेकिन इस गियर साइड के स्क्रू को हमें ओपन करने की ज़रूरत नहीं है। जस्ट गियर के अपोजिट यहाँ पर जो स्क्रू लगे होते हैं, जो स्क्रू देख रहे हैं आप, इस स्क्रू को हम ओपन करेंगे। इस स्क्रू को ओपन कर लेंगे और इसके बाद में इस कवर को ओपन कर लेते हैं और ये मैग्नेट रॉड यहाँ से इजी वे में बाहर आ जाएगा। देखिए इस वेस्टेज बॉक्स में हमें इंक को रिफिल करना होता है। और ये जो देख रहे हैं इसे ब्लेड को हम बोलते हैं, ये जो ब्लेड देख रहे हैं ऊपर में, इस ब्लेड को हम बोलते हैं डॉक्टर ब्लेड। और इसे थोड़े से साफ कर लेते हैं। इंक रिफिल करते समय इंक जो हमारे बोतल्स होते हैं उसके थोड़ा सा सक करना ज़रूरी है, क्योंकि ये मैग्नेटिक इंक होते हैं, ये जम जाते हैं, तो थोड़ा सा हल्का सा इसे सक कर लेंगे, हिला लेंगे। और इसे अब हम ओपन कर लिए और देखिए अब इसे हम इंक को रिफिल करने जा रहे हैं, क्योंकि हमने इसे रिफिल कर दिया है। ये रिफिल करने का ही प्रोसेस है। और इस साइड में होल नहीं बना हुआ कि आपको इस साइड से करना है, किसी किसी में आपको होल भी बना हुआ यहाँ पर मिलेगा। तो इसके लिए फिर मैग्नेट को हमें बाहर नहीं निकालना होता, ये भी ध्यान में रखना होगा आपको। मैग्नेट को यदि आप बाहर निकाल लेते हैं और उसे रिफिल करने के बाद आपको हो सकता है आप अपने मैग्नेट को क्लीन करना चाहते हैं अच्छे से, तो क्लीन भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जिसके लिए आपके पास ब्लोअर होनी चाहिए, ब्लोअर रहेगा तो उसे एयर से उसे क्लीन कर लीजिएगा।
कर सकते हैं, उसके लिए कोई दिक्कत प्रॉब्लम्स नहीं होता है। अब इसके बाद में जो मैग्नेट है इसे आपको ध्यान से रखिएगा कि इसमें देखिए डी शेप बना हुआ है, इस डी शेप से डी शेप को मिलाकर हम इसे कनेक्टिविटी में करना होगा। देखिए हमने कनेक्टिविटी में कर दिया और इसे करने के बाद में इसे पॉइंट पर हमने इसे यहाँ पर फिट किया और इसके बाद में इसे और अब इसके बाद में हम यहाँ पर चलते हैं और एक जो स्क्रू थे इस स्क्रू को लिए और इसे यहाँ पर टाइट कर देंगे। अब इसे हमें दोनों पोर्शंस जो हमने अलग किए थे तो गियर साइड को गियर साइड से हम मिला लेंगे। और इसके बाद में इस कवर से इसे लगा लेते हैं, लेकिन इसे लगाते समय ध्यान रखना कि स्प्रिंग आपको ऊपर उठा हुआ तो नहीं है, तो नीचे चला गया था स्प्रिंग, इसे लॉक में हम पहले फिट कर लेते हैं। देखिए इस तरह से स्प्रिंग होनी चाहिए तभी ये लॉक प्रॉपर फिट होगा। और देखिए इस स्प्रिंग को हम ऐसे यहाँ पर से लूज कर देंगे और ये जाकर लॉक में बैठ जाएगा। देखिए ये लॉक में जाकर स्प्रिंग कैसे बैठ गया। जब भी उसे उठाना भी होगा तो आराम से इसे ऊपर उठाएंगे ऐसे, देखिए उठा लिए और इसे लॉक पर ऐसे करके इसे साइड में कर लेंगे। देखिए अभी साइड में हो गया। इस लॉक को जैसे ही इसे छोड़ेंगे तो इस स्प्रिंग को लॉक हो जाएगा। और अब इसके बाद में हम एक स्क्रू जो हमने लास्ट में खोले थे इस स्क्रू को इस जगह से तो ये था आपको रिफिलिंग प्रोसेस था। और कौन सा कार्टेज एच कैनन का है, कैनन का कार्टेज है, कार्टेज नंबर है थ्री टू एट। तो इस three two eight number cartridge का रिफिलिंग प्रोसेस भी मैंने बताया, इससे रिलेटेड कौन कौन से पार्ट्स हैं और इसके जो पार्ट्स हैं वो कौन कौन से प्रिंटर्स के पार्ट्स में आप लगा सकते हैं, टोनर कार्टेज में कौन कौन से टोनर कार्टेज में लगा सकते हैं, उसका भी नंबर मैंने आपको बोर्ड पर दिखाया भी था, बताया भी था। तो बोर्ड पर मैं एक बार फिर दोबारा रिपीट कर देना चाहता हूँ कि आप एचपी के कुछ मॉडल्स में आप सेम लगा सकते हैं, eighty eight, thirty six A, seventy eight, eighty five number, इन सभी चारों कार्टेज में आप लगा सकते हैं। जो इसमें कार्टेज में लगा हुआ है, जो पार्ट्स लगे हुए वो as it is same as it जो इसमें लगा हुआ पार्ट्स है वही पार्ट्स आपको इन सभी में भी आपको लगेंगे जी, चाहे वो ड्रम हो, पीसीआर हो, क्लीनिंग ब्लेड हो, मैग्नेटिक रोड हो या डॉक्टर ब्लेड हो, ये चारों चीज़ आपको सेम ही होंगे और इंक भी आपको सेम ही डलेगा जी। ठीक, तो ये तो हमारा था रिफिलिंग प्रोसेस। और इससे कुछ रिलेटेड फॉल्ट्स में भी मैं आपको बताऊंगा कि इससे रिलेटेड क्या क्या फॉल्ट्स आते हैं। तो देखिए, इसमें सबसे पहले कुछ हम पार्ट्स के नाम पहले जो बताए थे ड्रम, तो इस ड्रम से रिलेटेड जो सबसे ज़्यादा फॉल्ट्स आपको आएंगे ड्रम से रिलेटेड। तो ड्रम से रिलेटेड क्या फॉल्ट्स आता है ये भी हमें जानना जरूरी होता है। देखिए, प्रिंट आउट जब भी हम सेल्फ टेस्ट लेंगे, ये जो प्रॉब्लम जो आपको ड्रम से रिलेटेड आएगा, कभी भी याद रखिएगा कि ये फॉल्ट्स आपको सेल्फ टेस्ट लेने के दौरान या सिस्टम से कमांड देने के दौरान ही ये फॉल्ट्स आएगा। कोई ऐसा नहीं है कि प्रिंटर ऑन करने पर ये मूवमेंट में एरर देगा, नहीं। जब भी आप प्रिंट आउट, क्योंकि जो इमेज हमारा बनता है वो ड्रम के ऊपर इमेज क्रिएट होता है, तो इमेज कहाँ पर ट्रांसफर होगा, पेपर के ऊपर होगा, या लाइट हो रहा है या डार्क हो रहा है या कट रहा है, उससे हमें पता चलता है कि ये हमारा टोनर यूनिट से रिलेटेड फॉल्ट्स है या नहीं है। तो देखिए, सबसे पहले हम यहाँ पर देखेंगे ड्रम से रिलेटेड। तो ड्रम में क्या होगा कि सेम डिस्टेंस पर ब्लैक डॉट, ब्लैक डॉट या मार्क में प्रिंट में बना हुआ आ जाता है कभी भी। तो जैसे हमारे कहने का मतलब है कि ये पेपर आपका है, तो इस पेपर के ऊपर सेम डिस्टेंस पे ब्लैक डॉट आ गया इन मोर देन फोर, ठीक है। तो चार डॉट यदि सेम डिस्टेंस पर आ रहा है तो समझ जाइए कि चारों डिस्टेंस पर आ हुआ तो ये आपका ड्रम से रिलेटेड फॉल्ट्स है। या एक फॉल्ट्स और मैं बता रहा हूं कि लेफ्ट साइड में top to bottom black line आ रहा है जी, यहाँ पर क्या आ रहा है, ब्लैक लाइन हो रहा है, यहाँ पर ब्लैक लाइनिंग आ रहा है। तो ब्लैक साइडो अगर बना हुआ आ रहा है तो समझिए कि आपका ड्रम घिस गया है, उस कंडीशन में भी ड्रम को रिप्लेस ही करना होगा।
ठीक है। कभी-कभी आपको लेफ्ट साइड से लाइट प्रिंटिंग आता है, लेफ्ट साइड से लाइन तो नहीं आ रहा है लेकिन लाइट प्रिंटिंग अवेलेबल होता है। जैसे ही आपको लाइट प्रिंटिंग अगर अवेलेबल हो रहा है तो समझ जाइए कि आपका ड्रम का लेयर जो उसके ऊपर, जो ड्रम के ऊपर लेयर बना होता है वो लेयर आपका घिस चुका। जो ड्रम के ऊपर लेयर क्या होता है मैं वो दिखा देना चाहता हूँ। देखिए ये जैसे ड्रम है, ये हमारा ड्रम होता है और ड्रम के ऊपर ये लेयर होता है जो आप ग्रीन कलर में यहाँ देख रहे हैं, तो ये गियर ये इस पर ये लेयर चढ़ा हुआ है। तो लेयर चलते चलते क्या होता है, वो घिस जाता है, जिसके कारण उस पर जो इमेज क्रिएट होना चाहिए वो प्रॉपर इमेज क्रिएट नहीं हो पाता है और वो लाइट हो जाता है। तो उस कंडीशन में भी आपको मॉडल नंबर के अकॉर्डिंग या आप सेम आपके पास कार्टेज है तो उससे कार्टेज से ड्रम निकाल कर उसे रिप्लेस कर सकते हैं। रिप्लेस करते ही आपको प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। नेक्स्ट पार्ट्स जो हमारे हैं ये पीसीआर। देखिए पीसीआर से रिलेटेड फॉल्ट्स आते हैं लेकिन कम आते हैं, थोड़ा कम आते हैं। तो इसमें फॉल्ट्स जो आएंगे कि सेल्फ टेस्ट लेने के दौरान या सिस्टम से कमांड देने के दौरान आपका हॉरिजॉन्टल लाइन आएंगे जी, हॉरिजॉन्टल लाइन आएंगे टॉप टू बॉटम, ऊपर से नीचे तक हॉरिजॉन्टल दो तीन, किसी किसी में सिंगल भी लाइन आता है हॉरिजॉन्टल लाइन। तो अगर हॉरिजॉन्टल लाइन जब भी आपके आपके पास आता है हॉरिजॉन्टल, तो समझिए कि आपका कहीं ना कहीं आपका पीसीआर का प्रॉब्लम है। या आपके पास जो प्रिंट आउट आ रहे हैं उसमें मोर देन माने चार से अधिक डॉट आ रहे हैं, जो हमने पहले बताया कि चार ही डॉट आ रहे हैं या तीन डॉट तो ड्रम का रिलेटेड फॉल्ट होता है, लेकिन किसी किसी में चार डॉट अगर आ गया, चार से ज़्यादा डॉट आ गया, छः आ गया, सात हो गया या आठ डॉट आ गए, तो आप समझ जाइए कि ये आपको पीसीआर से रिलेटेड ये फॉल्ट्स है, जिसमें पीसीआर को आपको भी उसे पहले तो हम उसे क्लीन करके देख लेंगे, अगर क्लीन करने के बावजूद भी वो ठीक नहीं होता है तो हम उसे क्या करेंगे, रिप्लेस कर देंगे अकॉर्डिंग टू मॉडल नंबर। ये हमारा नेक्स्ट पार्ट्स है क्लीनिंग ब्लेड। जो क्लीनिंग ब्लेड आपको जो है, क्लीनिंग ब्लेड से रिलेटेड जो फॉल्ट्स आपको आएंगे मेनली टॉप टू बॉटम, जैसे इसमें भी है कि लाइट प्रिंटिंग आएगी। ये हमारा पेपर है तो इस पेपर के ऊपर क्या होगा, किसी भी जगह हल्की सी लाइट प्रिंटिंग आएगी, इसे बोलते हैं light black, light black, light black माने ब्लैक तो लाइन आ रही है लेकिन लाइट होगी और ये सीधी पतली सी लाइन आते रहेगी जी। अगर इस तरह से पतली लाइन अगर आ रही है आपकी प्रिंट आउट में तो और समझ जाइए कि ये आपका ड्रम क्लीनिंग ब्लेड से रिलेटेड फॉल्ट है, क्लीनिंग ब्लेड को उसमें रिप्लेस करना होगा। और उससे भी आसान तरीका आपको है पहचानने का कि जैसे ही आप प्रिंटर से कार्टेज बाहर निकालिएगा तो जो ड्रम देख रहे हैं इस ड्रम के ऊपर पतली पतली सी लाइन बनी हुई आएगी और उस पर जैसे ही आप फिंगर ऐसे टच कीजिएगा तो क्लीन हो जाएगी। फिंगर जैसी टच कीजिएगा तो क्या हो जाएगी, क्लीन हो जाएगी। क्लीन होते ही आप समझिए कि आपका जो इसमें लगे हुए वाइपर ब्लेड जिसे हम बोलते हैं क्लीनिंग ब्लेड, वो आपको खराब हो चुका है, उस कंडीशन में आपको रिप्लेस ही करना होगा, दूसरा कोई और सोल्यूशन नहीं है। नेक्स्ट पार्ट हमारा है मैग्नेटिक रोड। जो मैग्नेटिक रोड का काम होता है टोनर इंक को रोटेट कराना। इसमें जो टोनर इंक होते हैं उसे क्या करेगा, वो रोटेट कराता है। तो टोनर इंक को रोटेट कराता है और इससे जो रिलेटेड जो फॉल्ट्स आते हैं, बहुत ही नॉर्मल फॉल्ट्स आते हैं कि कभी-कभी आपको प्रिंट आउट तो सही दे रहे हैं, लेकिन प्रिंट आउट में क्या होगा कि छत्ता सा बना हुआ आ जाएगा, बादल सा आकार में बना हुआ आ जाएगा, जैसे ऐसे बना हुआ आ जाएगा, जो आप कहिएगा कि क्या बना हुआ आ रहा है, इस तरह से आकार में मैंने विचित्र मैंने बादल सा आकार बना हुआ आ जाता है। तो ये समझ जाइए कि आपका कुछ नहीं तो आपका मैग्नेट रॉड में प्रॉब्लम हो रहा है, तो उस कंडीशन में भी हमें मैग्नेट रॉड को रिप्लेस ही करना होता है। किसी किसी में जैसे आप दूसरे कार्ट्रिज में बता रहा हूँ जिसमें बारह ये कार्ट्रिज लगता है, उसमें जो मैग्नेट रॉड होता है उसके साथ में स्प्रिंग लगी होती है। तो कभी-कभी क्या होता है, ये स्प्रिंग जब आप लगाते हैं तो स्प्रिंग टूट जाती है, जिसके कारण आपको मैग्नेट से रिलेटेड में एक फॉल्ट ये भी आएगा कि रिफिलिंग करने से पहले तो सही प्रिंट आउट आ रहा था, माने डार्क लाइट प्रिंटिंग थी, लेकिन प्रिंटिंग आ रही थी, लेकिन रिफिलिंग करने के बाद बिल्कुल ही व्हाइट पेज आना शुरू हो गया है जी। तो ये व्हाइट पेज तभी आता है जब आपका मैग्नेट रोड जो होता है, जो मैग्नेट रोड की मैंने दिखाया था अभी, उसकी जो साइड की स्प्रिंग लगी होती है वो स्प्रिंग टूट जाते हैं। या आप डी शेप से डी शेप प्रॉपर नहीं कनेक्टिविटी में करके लगाते हैं और ऐसी डायरेक्ट लगा देते हैं, जिसके कारण उसको मूवमेंट करने में वो स्प्रिंग खराब हो जाती है। तो उस कंडीशन में भी आपको मैग्नेट रोड को रिप्लेसिंग करना होगा मॉडल नंबर के अकॉर्डिंग। नेक्स्ट जो फॉल्ट्स हमारा है ये है लास्ट फॉल्ट्स, डॉक्टर ब्लेड से रिलेटेड। कभी-कभी आपको ऐसा भी लगेगा प्रिंट आउट में कि मैंने सारा चीज चेंज कर लिया, लेकिन उसके बावजूद भी इसका डार्क प्रिंटिंग नहीं आ रहा है जी, डार्क नहीं आ रहा। हमने लेजर यूनिट को भी क्लीन किया, ड्रम भी चेंज कर दिया, टोनर रिफिल भी कर लिया, उसके बावजूद भी आपका प्रॉब्लम हो, तो हमें थोड़ा सा ध्यान देना होता है कि क्या मैग्नेट के ऊपर इंक का फ्लो ज़्यादा तो नहीं हो रहा है। कभी-कभी देखते हैं कि इंक एक ही जगह इकट्ठा होता चला जा रहा है, तो ऐसा कभी रोटेट करा के हम देखते हैं मैग्नेट को, तो इंक अगर रोटेट होने के दौरान देखेंगे इकट्ठा एक ही जगह हो रहा है, तो समझिए कि आपका डॉक्टर ब्लेड आपका प्रॉपर वर्क नहीं कर रहा है। उस कंडीशन में भी क्या होगा कि लाइट प्रिंटिंग आएगी, इमेज तो बनेगी, जैसे ए बी सी डी लिखा हुआ है इमेज, लेकिन इस पर कटे हुए ऐसे ऐसे रहेंगे जी।
इस तरह से कटे हुए इमेज बनते रहेंगे। प्रिंट तो होगा लेकिन लाइट प्रिंटिंग होगी। तो उस लाइट प्रिंटिंग में भी, उस कंडीशन में भी आपको क्या करना है कि जो हमारे डॉक्टर ब्लेड है उस डॉक्टर ब्लेड को रिप्लेस करना होगा जी, according to model number. Model number के अकॉर्डिंग इसे क्या करना है, रिप्लेस कर देंगे। ठीक है, तो देखिए ये हमारा था टोनर कार्ट्रिज से रिलेटेड फॉल्ट्स, वर्किंग और इसे रिफिलिंग का प्रोसेस मैंने बताया आपको कि कैसे इसे रिफिल करते हैं। कौन सा मॉडल नंबर है, Canon M F four seven five zero. Cartridge का नंबर हमारा है थ्री टू एट। तो अब हम नेक्स्ट टाइम में फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ आपसे मिलते हैं। थैंक यू, धन्यवाद।